नमस्कार। हर महिलाओं को ये बातें जाननी बहुत जरूरी है उनकी लाइफ के लिए। बहुत सी महिलाएं क्या होती है, शादी होती है, अच्छी एजुकेटेड होती है, अच्छी फैमिली में चली जाती है, उनकी फैमिली रिच होती है, सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन कुछ न कुछ उनके मन में दबा रहता है। शादी से पहले जो पंख होते हैं उड़ने के, वो शादी के बाद में रुक जाते हैं और वो चाह कर भी कुछ नहीं कर पाती। तो आखिर ऐसी कौन सी बातें हैं जो हर महिलाओं को जाननी बहुत जरूरी है उनके लाइफ के लिए? नंबर वन, सोचना कि आप हर किसी को खुश नहीं रख सकते हो। ठीक है, आप एक अच्छी फैमिली में रहते हो, आपका माइंडसेट क्या होता है? मेरे हस्बैंड को खुश रखना, मेरे सास ससुर को खुश रखना, मेरे बच्चों को खुश रखना, मेरे परिवार वालों को जो रिश्तेदार है उनको खुश रखना, ननद को खुश रखना, आसपास पड़ोस वालों को खुश रखना। हर तरह से यह दबाव महिला के ऊपर होता है कि सबको खुश रखना। एक बात ध्यान रखना, सबको खुश रखने के चक्कर में आप अपनी लाइफ को खुश रखना भूल जाओगे। आप किस किस को खुश रखोगे? कोई ना कोई तो आपसे नाराज जरूर होगा। और जब आप क्या देखते हो, आपसे कोई नाराज होता है, जैसे आपकी ननद नाराज होती है या आपके कोई रिश्तेदार आते हैं घर पे, वो नाराज, आपको लगता है आप मतलब गिल्टी फील करते हो, अरे यार वो क्या सोचेंगे यार, वो ऐसा क्या सोचेंगे मेरे बारे में। ये सोच सोच कर आप अपने मन को दुखी करते रहते हो। तो मैं हर महिला को कहना चाहता हूं कि आप फैमिली लेके बैठे हो, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन आप अपने मन से एक बात जरूर निकाल देना, आप सबको खुश नहीं रख सकते हो, कोई ना कोई तो आपसे नाराज जरूर होगा। होगा तो होने दे, आप अपने आप को गिल्टी फील मत कराएं। आपको, आप सबको खुश रखने के चक्कर में आप अपनी लाइफ जीना भूल जाओगे, आप अपने ऊपर ध्यान देना भूल जाओगे, आप अपनी एम्बिशन को भूल जाओगे। इसलिए सबको खुश रखने के चक्कर में अपना वजूद मत खोना, कोई ना कोई तो आपसे जरूर नाराज होगा। अपने आप को फाइनेंशियली स्ट्रोंग बनाए। जी हाँ, शादी से पहले तो हर लड़की क्या कहती है, मैं वो जॉब करूंगी, मैं वो बनूंगी, मैं ये करूंगी, मेरे पास भी अच्छा खासा पैसा होगा। और जब शादी के बाद में जब ससुराल जाती है, परिवार अच्छा खासा पैसे वाला होता है, माइंडसेट क्या बन जाता है, अरे यार अब क्या करना है यार पैसे कमा के, फैमिली में इतना पैसा है, परिवार के पास इतना पैसा, पति लाख दो लाख रुपए महीने का कमाता है, अब क्या करना। एक बात ध्यान रखना आप, खुद को फाइनेंशियली स्ट्रोंग करना, खुद के पैसे खुद के होते हैं, ये ध्यान रखना। भले ही वो आपके पति हैं, भले ही आपके हैं, लेकिन अगर आप पांच हजार रुपये भी खर्च करोगे ना तो आपको अपने पति से पूछना पड़ेगा। आप थोड़ा से भी कहीं खर्च करोगे तो आपको पूछना पड़ेगा। पूछना अच्छी बात है, लेकिन फिर भी अगर आप छोटी छोटी जरूरतों के लिए आप अपने घर में घर से पैसे मांगोगे तो आपको कैसा फील होगा? आपको फाइनेंस फाइनेंशियली स्ट्रोंग तो आपको होना पड़ेगा। और जब आप फाइनेंशियली स्ट्रोंग होंगे तो अपने आप में कॉन्फिडेंस आएगा, अपने आप में एक निखार आएगा और आपकी वो हताशा निराशा दूर होगी फाइनेंशियली स्ट्रोंग होने से। इसलिए आप शादी होकर आप शादी कर लिए, आप अच्छे फैमिली में भी चले गए, लेकिन फिर भी अपनी फाइनेंशियली स्थिति मजबूत करना, अपने आप को एक अच्छा रूप में मजबूत करना, अपनी पढ़ाई को व्यर्थ मत करना। आप अच्छी डिग्री लेके आए हो तो शादी करने के बाद उस डिग्री को रद्दी के भाव में मत डालना, उस डिग्री का यूटिलाइज लेना, वरना आपने इतनी अच्छी खासी पढ़ाई की तो वो पढ़ाई फिर क्या काम की। इसलिए हर महिला को फाइनेंशियली स्ट्रांग तो जरूर होना चाहिए। थर्ड, अपनी जरूरतों को पहचाने, ध्यान रखना। बहुत सी महिलाएं क्या करती, शादी करके बाद घर पे जाती है और उनका परिवार भी मिडिल फैमिली का होता है, तो अपने पति की, अपने बच्चों की, अपने फैमिली की, अपने सास ससुर की, अपने ननद की जरूरतें पूरी करते करते अपनी जरूरतें छूट जाती है, अपनी जरूरतों को दबा जाती है। कुछ इच्छा होती है कुछ करने की, लेकिन पैसे नहीं होने से वो दबा जाती है कि नहीं यार, मेरे बच्चों के लिए करना है, मेरे पति के लिए ये करना है, मेरी फैमिली के लिए करना है। ठीक है, सब कुछ आपको करना है, आपकी सोच बहुत अच्छी है, आप ये सोचते हो, लेकिन आप अपनी जरूरतें कब पूरी करोगे? आप दूसरों की जरूरतें पूरी करते करते आप अपनी जरूरतें कब पूरी करोगे? आप सोचते हो मेरा समय आएगा, आएगा, कब आएगा? आप दूसरों को देखते हो, जब जरूरतें उनकी पूरी होती तो वो खुश होते हैं, लेकिन आप अंदर ही अंदर गिल्टी फील करते हो कि मेरी जरूरत कब पूरी होगी। इसलिए बड़ी नहीं छोटी छोटी अपनी जरूरतें भी पूरी करना, क्योंकि आप जब दूसरों की जरूरतें पूरी करते करते आप अपनी जरूरतें भूल जाओगे। और कोई ना कोई स्किल तो अपने अंदर डेवलप जरूर करना।
आप घर पे आके बैठ गए आराम से, आपके अच्छी खासी डिग्री और आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, घर पे आके आराम कर रहे हो, मस्ती कर रहे हो, तो हो सकता है कि यह आपके लिए बहुत बड़ा मुसीबत साबित कर दे। अपने अंदर कोई ना कोई तो ऐसा हुनर पैदा करना, स्किल डेवलप पैदा करना। आज कोई लेडीज होती है ना जो अच्छा जॉब पे जाती है, अच्छा पैसा कमाती है और अच्छा अपने आप को करती है, तो उसकी समाज में कितनी रेस्पेक्ट होती है, हर जगह कितना सम्मान मिलता है उसको। क्यों? क्योंकि उसने अपने अंदर स्किल डेवलप की है। आज एक देखना, एक सामान्य गृहिणी जो सामान्य महिला घर पर रहती है और एक महिला जो जॉब पर जाती है, दोनों में कितना डिफरेंट है, बहुत बड़ा डिफरेंट है, बहुत बड़ा अंतर है। रेस्पेक्ट किसे मिलती है? जो जॉब करती है, जो अच्छी पोजीशन पर होती है, जो बहुत ही अच्छी एंटरप्रेन्योर होती है, उनको रेस्पेक्ट मिलती है। लाइफ में ध्यान रखना कि कोई ना कोई तो एक स्किल अवश्य नेसेसरी अपने अंदर डेवलप करना कि हर कोई आपको पूछे, हर कोई आपको सम्मान दे। तो ये चार बातें हर महिलाओं को जाननी चाहिए, उनकी लाइफ के लिए बहुत जरूरी है। अगर आप ये जान जाओगे और आप इन बातों को फॉलो करोगे ना, तो आपकी लाइफ में एक अलग चेंज आएगा। आप अपने आप को कॉन्फिडेंस से भर लोगे और आपके अंदर एक अलग सा जॉय पैदा होगा। इसलिए ये बातें आपको जाननी बहुत जरूरी है।